Good evening everyone. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो हमने टेस्ट नंबर वन रिलीज़ किया था उसका एक्सप्लेनेशन, जो कि CTET, UPTET और SUPER TET में काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो जो पहला क्वेश्चन था हमारा, क्वेश्चन को देखने से पहले अगर आपने अभी तक हमें Telegram group पर ज्वाइन नहीं किया है तो सबसे पहले Telegram group पर ज्वाइन कर लें ताकि लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन था, कार्बन लेवी क्या है? तो आपको बता दूँ, कार्बन लेवी जो है वो कार्बन ईंधन पर लगने वाला कर है, ठीक है, और ये पर्यावरण प्रदूषण से संबंधित है। यानी कि अगर कोई भी कंपनियां कुछ अवांछनीय पदार्थों का उत्सर्जन करती है जिसका प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से जनजीवन पर प्रभाव डालता है तो उसे हम कहते हैं कार्बन लेवी। और ये इंडिया में एक जून 2020 से लागू हुआ था, ठीक है। इसमें अगर आप एक टन कार्बन उत्सर्जन करते हैं तो उसके लिए आपको पचास रुपये दंड स्वरूप देना होता है। और कार्बन लेवी कर जो होते हैं दो प्रकार के होते हैं, पहला जो है उत्सर्जन कर और दूसरा जो है ऊर्जा कर। यानी कि आप अगर प्रदूषण का उत्सर्जन करते हैं जैसे कि ग्रीन हाउस गैसेस जो हैं, तब आपको वो वाला कर लगेगा और ऊर्जा से संबंधित जो कर होता है उस पर ऊर्जा कर लगता है। बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न पे। दूसरा जो प्रश्न है, भारत के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भाग संरक्षित क्षेत्र में आता है? तो ये पाँच प्रतिशत भाग जो है वो संरक्षित क्षेत्र में आता है। संरक्षित क्षेत्र की हम बात करें तो इसमें ऐसे क्षेत्र आते हैं जो वन से रिलेटेड होते हैं, ठीक है, जो कि स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा संरक्षित होता है, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा संरक्षित होता है या फिर सिविल एविएशन के द्वारा संरक्षित होता है, ठीक है। तो तीसरे प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। तीसरा प्रश्न है, जेट्रोफा के अलावा निम्नलिखित में से किस पेड़ के बीच बीज का तेल, ये बीज नहीं, बीज नहीं है, बीज है, बीज का तेल भारत में सैकड़ों परियोजनाओं के लिए संयंत्र चालक के रूप में साबित हुआ है। तो ये है पोगामिया पिनाटा, ठीक है। पोगामिया पिनाटा एक तरह का पौधा है और ये वनस्पतिक नेम है, ठीक है, यानी कि बॉटनिकल नेम है पोगामिया पिनाटा। इसको हम लोकल में करंज के नाम से जानते हैं या फिर पापड़ी के नाम से जानते हैं, ठीक है। और इससे जो तेल निकलता है वो खाद्य पदार्थ के रूप में इस्तेमाल नहीं होता है, लेकिन पाँच से बीस प्रतिशत अगर आप डीजल में इसको मिलाकर बिना इंजन में कोई संशोधन किए आप इस्तेमाल करेंगे तो इसका इस्तेमाल आप पेट्रोलियम के रूप में, ईंधन के रूप में आप कर सकते हैं। बढ़ते हैं प्रश्न संख्या चार की तरफ। प्रश्न संख्या चार है, आईची टारगेट किससे संबंधित है? तो आईची टारगेट जो है वो नागोया प्रोटोकॉल से संबंधित है। अब बात कर लेते हैं नागोया प्रोटोकॉल के बारे में। नागोया प्रोटोकॉल जो है वो अनुवांशिक संसाधनों से संबंधित है, ठीक है। अनुवांशिक संसाधन कहने का मतलब है कि कुछ ऐसे संसाधन जैसे कि पेड़ पौधे जिनका पेटेशन किसी विदेश के द्वारा करा लिया गया हो। जैसे कि आप देखेंगे अदरक का पेड़ और नीम का पेड़। इसका पेटेंट आपको विदेशों द्वारा करा लिया गया है, जबकि ये भारत की उपज थी। तो इस, इससे बचने के लिए नागोया प्रोटोकॉल को लागू किया गया था, ठीक है। और नागोया प्रोटोकॉल पे हस्ताक्षर हुआ था सबसे पहले दस अक्टूबर सन 2010, लेकिन ये लागू हुआ था 2014 से। भारत इसमें सम्मिलित हुआ था मई 2011 में, ठीक है। बढ़ते हैं आगे आखिरी प्रश्न की तरफ। अम्लीय वर्षा ऐतिहासिक इमारतों का नुकसान करती है, इनमें से कौन सी ऐसी प्रतिक्रिया का अंतिम उत्पाद है? ठीक है, तो यहाँ देखिए अंतिम प्रतिक्रिया जो होती है वो आपको सल्फर डाइऑक्साइड के रूप में मिलती है, ठीक है, और गंधक के रूप में। ये अम्ल होते हैं, ठीक है। और, और आप देखेंगे कि वायुमंडल में जो सल्फर डाइऑक्साइड है, जो कि ज्वालामुखी विस्फोट के द्वारा या फिर आप लकड़ियाँ जलाते हैं, बसों के द्वारा निकलने वाला धुआं, उसे सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन के ऑक्साइड जो होता है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, ये दोनों मिलकर आपको sulphuric acid H two S O four, ठीक है, और गंधक का, गंधक अम्ल का निर्माण करते हैं, ठीक है। लेकिन बाद में देखा गया कि कुछ ऐसे पदार्थ हैं जो प्रतिक्रिया करके जिप्सम का भी निर्माण कर देती है। तो अंतिम प्रतिक्रिया चूंकि यहाँ ना ही सल्फ्यूरिक एसिड है और ना ही गंधक है, इसलिए किस पे लगाएंगे आप, जिप्सम पे लगाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।